So good morning guys, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के आने की 12 नवंबर के important current affairs को, तो आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल इमें राष्टर सिक्षा दिवस ये कब मनाया गया, तो आंसर होगा 11 नवंबर को, तो हर साल 11 नवंबर को ये national education day के रुप में मनाया जाता है, ये जो दिन है ये भारत के जो हमारे पहले सिक्षा मंतरी थे मौलाना अबुल कलाम आजाद उनकी जैनते का दिन होता है, अचा अगर आपसे पूछा जाए मौलाना अबुल कलाम आजाद को भारत का जो सरवोच नागरिक सम्मान भारत तर्रत्न वो कब मिला था, 1992 में, और इस दिवस की थीम क 24 चनवरी को मनाते हैं, और 24 चनवरी को एक और दिन मनाते हैं राष्टर बाली का दिवस, नैशनल गल चैल डे, अचा जो सिक्षा है, ये किस सूची का विशे है, तो आंसार होगा समवर्ती सूची का, पर याद रखना, मूल समविधान में ये सूची का विशे था, और प् BAC की नई अध्यक्ष कौन बनी है, निधी चिबबर बनी है, और NCRT के डारेक्टर बने थे, दिनेश प्रसाद सकलानी, अचा दो प्रशन और बनेंगे, जो आपकी New Education Policy 2020, नई सिक्षानीती 2020 आये थी, उसको लागू करने वाला पहला राज्य पूछेंगे, तो आंसर होगा करना तक, लेकिन यहीं से एक आपका प्रशन और बन जाता है, अगर प्रशन आएगा कि Pre-Primary स्तर पर नई सिक्षानीती को लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा बना, तब आपका उत्तर हो जाएगा, उत्तरा खंड, और इसी साल आपने पढ़ा होगा, अभी किस राजे में कक्षा चटी से लेके बारवी तक के छात्रों को भगवत गीता पढ़ाई जाएगी, तो आंचर होगा गुजरात, और इसी तरह से किस राजे ने कक्षा नवी से लेके बारवी तक के छात्रों को भगवत गीता पढ़ानी की घोशना की, तो आंचर होगा हिमाच National Teacher Day तो 5 September को होता है और उसके एक महीने बाद होता है आपका अंतरराष्टर सिक्षा दिवस यानि कि 5 October को आपको यादे अभी 1 November को हमने World Wagon Day मनाये था 3 November को पहला अंतरराष्टर Biosphere Reserve Day मनाया 5 November को विश्व सुनामी जाग रुखता दिवस मनाया 7 November को राष्टर Cancer जाग रुखता दिवस होता है 8 November को World Radiography Day मनाये था 9 November को राष्टर कानूनी सेवा दिवस मनाया 10 November को विश्व विज्ञान दिवस मनाया और अब ये 11 November को हमने राष्टर सिक्षा दिवस मनाया ये सब याद रखना बढ़ते आगे अच्छा ये प्रश्ण भी important है कि अभी हाली में किसे 2022 का 32 बिहारी पुरुसकार से सम्मानित किया गया है तो आंसर होगा डॉक्टर माधव हाडा को अब इस प्रश्ण में दो प्रश्ण हम लोग पढ़ेंगे ध्यान से सुनना अगर आपसे पूछा जाए एक्जाम में कि 2022 का 32 बिहारी पुरुसकार किसे मिला तब तो आंसर हो जाएगा डॉक्टर माधव हाडा उनको उनके उपन्यास उनकी करती पचरंग चोला पहर रखी री के लिए ये सम्मान मिला है लेकिन अगर आपसे पूछें 2021 का 31 बिहारी पुरुसकार ये किसे मिला तब आपका अंसर हो जाएगा मधू कांकरिया को उनके उपन्यास हम यहां थे के लिए बिहारी पुरुसकार की पहले बात करते हैं इसे 1991 में केके बिल्ला फाउंडेशन के द्वरा इस्थापित किया गया ये एक साहितिक पुरुसकार है ये राजस्तानी लेखकूं को मिलता है और इसे प्रसिद्ध कवी बिहारी के नाम पे इसका नाम रखा गया है इसमें पुरुसकार के रुप में धायलाग रुप और एक सर्टिफिकेट मिलता है अभी आपको याद होगा 31 जीडी बिल्ला पुरुसकार किसे मिला था नारयन प्रधान को मिला था और इसी तरह से 31 सरस्वति सम्मान मिला था रामदरश मिश्रा को उनके कविता संगर मैं तो यहां हूँ के लिए और दया प्रकार सिनहा का नाम आपने सुना होगा हिंदी का साहित्य अकाद्मे पुरुसकार इनको मिला था इनके नाटक समराट अशोक के लिए और अंग्रेजी का किसे मिला था नमिटा गोखले को मिला था उनके नॉवल तिंग टू लिव बिहाइंड के लिए और साहित्य अकाद्मे पुरुसकार कितनी भाषाओं में दिया जाता है तो 24 भाषाओं में दिया जाता है इसमें 22 तो आपके समविधान के आठवे अनुसूची वाली भाषाई हो गई और दो कौन से हो गई अंग्रेजी और रादस्थानी और आशा पारेक 2020 का भी दादा साहफ वाल के पुरुसकार इनको मिलाई है अच्छा एक प्रशन में आपसे पूछूँगा जो हमारी अगर आप Current Affairs की Revision वाली क्लास देखते होंगे वह हमें कई बार आपसे वो प्रशन पूछ सुका हूँ कि जो ग्यानपीट पुरुसकार है वो कितने भाषाओं में दिया जाता है ये बताओ आप हम बढ़ते आगे चलो बताओ अभी हाल में किसे नवीट Technologies का Brand Ambassador बनाया गया तो अंसर होगा महिंदर सिंग धोनी को तो अभी नवीट Technologies लिमिटेड ने महिंदर सिंग धोनी को अपना Brand Ambassador बनाया ये Personal Loan, Home Loan और सामान्य भीमा जैसे वित्ते उत्पात बेशती है जिसके अभी Brand Ambassador बन गए महिंदर सिंग धोनी इससे पहले हम लोगों ने पढ़ा था कि महिंदर सिंग धोनी ये गरुड Aerospace के Brand Ambassador बने थे उसके अलावा भी हमने पढ़ा था Lionel Messi जो की Footballer है अभी Byjuice के Global Brand Ambassador बने ये रोहित शर्मा Max Life Insurance के Brand Ambassador बने थे और एक South के एक्टर है Ram Charan वो Hero Motocop के Brand Ambassador बने और इसी तरह से कंणड एक्टर है किच्चा सुधीप जिनको भी करनड़क सरकार ने अपनी पुन्य कोटी दत्तु योजना के लिए Brand Ambassador बनाया अभी यूराद सिंग नेतरहीन T20 World Cup जो होंगे भारत में उसके Brand Ambassador बने रवी शास्तरी फैन कॉड के Brand Ambassador बने इसमरती मंधाना गल्फ ओयल इंडिया की बनी और सौरव गंगुली अभी बंधन बैंक के भी बने थे और ड्रीम सेट गो के भी Brand Ambassador बने थे रिशब पन्त अभी उत्तराखंड के Brand Ambassador बने तो ये कुछ important Brand Ambassadors थे जो अभी आपके current affairs में थे इनको ध्यान रखना हम बढ़ते आगे फिर बताओ अभी हाली में आचार समिति का अद्यक्ष किसे बनाया गया तो अंसरों का परकाश चावडेकर को तो अभी हमारे जो पूर्व केंद्रे मंत्री हैं परकाश चावडेकर उनको राज्यसभा के आचार समिता याने की ethics committee का अद्यक्ष निउक्ष किया गया है तो अभी हमारे राज्यसभा के जो सभापती हैं उन्होंने कई समितियों का पुनर गठन किया और उनके अद्यक्षियों को निउक्ष किया अच्छा राज्य सबाके सभापती कौन? बई राज्य सबाके सभापती कौन होते हैं? जो वाइस प्रेसिडेंट होते हैं और वाइस प्रेसिडेंट तो आप जानते हैं जगदीब धनकडे 14th नंबर के अच्छा हमने क्या का? इन्होंने अभी कई समीटियों का पुनर गठन किया है और उनके नए अध्यक्ष बने हैं जैसे की आवाज समीटी, Housing Committee इसके अध्यक्ष बने हैं C.M. रमेश, याची का समीटी, Petitions Committee इसके अध्यक्ष बने हैं सुजीत कुमार और सरकारी आश्वाशनो संबंदित समीति यानि कि पैनल on government assurance इसके अध्यक्ष बने है M. थंबे दुर्रई अभी संसद ये समीति पारलेमेंटरी पैनल का अध्यक्ष किसे बनाया गया कामाख्या प्रसाद तासा को अच्छा संसद की बात करें दिखो ऐसे अधर्खना संसद हो गया, राज्यसबा हो गया और लोक्सबा हो गया तो संसद का जो संबंदे या संसद का जो उलेख है वो भाति समीदान के अनुच्छिद 79 में है, राज्यसबा का उलेख अनुच्छिद 80 में है और लोक्सबा का अनुच्छिद 81 अच्छा एक बार एक्जाम में प्रश्ण पूछा गया था कि स्वतंत्र भारत की पहले निर्वाचित संसद ये कब से अस्तित्व में आई थी तो आंसर होगा 1952 तो कि भारत के सम्विधान के तहट प्रथम आम चुनाओ सन 1951-52 में संपन हुए थे और प्रथम निर्वाचित संसद ये 1952 में अस्तित्व में आई थी बाकिया आप जानते हो राजे सबा ये भारते संसद का उच्च सदन होता है राजे सबा संसद का एक इस्थाई सदन भी है जो कभी भंग नहीं होता आप एक प्रश्ण ऐसे भी पूछा जाता है कि राजे सबा के सदस्यता के लिए न्यून्तम उम्र कितनी होनी चाहिए 30 साल होनी चाहिए और राज्यसभा के सदस्यों का कारकाल 6 वर्ष के लिए होता है और इसके वर्तमान में सदस्यों की बात करेंगे कि राज्यसभा के पहले सभापती कौन थे अब हमने देखा राध्यसभा के सभापती कौन होते हैं जो वाइस प्रेसिडेंट होते हैं तो मतलब यहाँ पे आपसे पूछा क्या जा रहा है हमारे पहले वाइस प्रेसिडेंट कौन थे तो आंसर होगा डॉक्टर सर्वपली राधाकरशनन अच्छा हमने कहाना भी कि राध्यसभा के सदस्यों का जो कारकाले 6 साल का होता है और इसमें से याद रखना एक तिहाई यानि कि 1 by 3 सदस्य हर 2 साल के बाद रेटार्ड हो जाते हैं अब आपको एक प्रशन बताता हूँ जो आपके एक्जाम में पूछा गया था ये डारेक्ट प्रशन उठके आये था कि राध्यसभा के सदस्यता पाने के लिए न्यून्तम आयू कितनी होनी चाहिए अभी हमने पढ़ा था कितनी होनी चाहिए 30 साल होनी चाहिए एक प्रश्ण एक्जाम में यह आये था कि राज्यसभा के सदस्यों के कार्रेकाल के अवधी कितनी होती है तो कितनी होती है छे साल एक प्रश्ण पूछा गया था एक्जाम में कि राज्यसभा के सदस्यों की अधिक्तम स्विकार्रे संख्या क्या है हमने का कितने हो सकते हैं 250 हो सकते हैं वरतमान में तो two forty way वे लेकिन पूछ रें अधिक्तम कितने हो सकते हैं 250 और एक प्रस्ष ने ये पूछा गया था किराज्य सभा सदस्यों का चुनाओ कितने समय के लिए किया जाता है तो 6-6 साल तक रहते हैं ये और हर दो-दो साल के ने बात करते हैं, तो राजसबा के सभापती आपके कौन है? जो हमारे वाइस प्रेशिडन्ट है और कौन है वाइस प्रेशिडन्ट? जगधीब धंकड flowing फोर्टीन नंबर के वाइस प्रेसिडन्ट है यह और उप्प सभापती कौन है? हरिवंश नारायंट सिंग है और सद अच्छा लगे तो like करके एक बार share जरूर कर देना बहुत मिनत लगती बनाने में लेगा तो मुझे भी अच्छा लगेगा और quiz वगेरा तो बना करके upload की जारी है आपकी correct exam application में वहापे आप लगाते रहो quiz static quiz भी upload हो रही है और general science की quiz भी upload हो रही है दिली तो उसे लगाते रहो अपने practice जारी रखो अभी बढ़ते हैं आगे फिर बताओ अभी हाल में किसे अखिल भारते रबड उद्योग संग यानि कि All India Rubber Industries Association का नया अध्यक चुना गया किसे चुना गया रमेश केजरिवाल को तो अभी हाल में रमेश केजरिवाल को अखिल भारते रबड उद्योग संग का नया अध्यक चुना गया है और इस तरह से वो किन की जगे लेंगे डॉक्टर सावर धनानिया की जगे लेंगे अच्छा रबड से दो प्रश्ण में आपसे पूसता हूँ आपके करेंट अफेर्स के प्रश्ण है चेक करते हैं आपका नॉलेज पहला प्रश्ण बताओ दुनिया का पहला अनुवांशिक रूप से संशोधित यानि की जेनेटिकली मॉडिफाइड रबड का पौदा काँपे लगाया गया था तो आंचर होगा असम में और आप जानते हो ना भारते रबड अनुसंधान संस्थान आपको मिलेगा केरल में दूसरा प्रश्ण सुनो अभी बिहार के मुख्य मंत्री ने भारत का सबसे लंबा रबड डैम इसका उधगाटन किया था आपको बताना है किस नदी पे तो आंचर होगा फल्गू नदी पे और इस डैम का नाम है गयाजी डैम जोकी 411 मिटर लंबा है अभी अंतर राष्टर रबड अध्यन समू के नए अद्धेक्ष कोन बने थे के एन रागवन बने थे जिसका मुख्याले सिंगापूर में है अभी एश्याई होकी महासंग के नए CEO बने कोन तैयब इकराम और राष्टर इसमारक प्राधिकरन के नए अद्धेक्ष कोन बने किशोर कुमार बसा वेसे फिक्की के नए अद्धेक्ष बने थे उनका नाम है सुब्रकांत पांडा तो ये पॉइंट्स भी याद रखना पढ़ते आगे चलो बताओ अभी हाली में अरूना मिलर ये किस देश में लेफटिनेंग गवर्नर बनने वाली पहली भाड़ते अमेरिकी बनी है तो आंसर होगा अमेरिका तो अभी अरूना मिलर ने अमेरिका के मेरिलेंड राज्य में लेफटिनेंग गवर्नर का चुनाव जीत लिया और इस तरह से वो Maryland की Lieutenant Governor बनने वाली पहली भारते अमेरिकी महिला बन गई है आपको बता दू वहाँ पे Lieutenant Governor ये Governor के बाद राज्य का सर्वोच अधिकारी होता है और ये जो Aruna मिला रहे ये कहां से हैं वैसे इनका जन्म तो आंदर प्रदेश में हुआ था भारत में लेकिन जब ये साथ साल की हुई तो इनके माबाप इनको अमेरिका लेके चले गए मतलब वहाँ पे बस गई है अचा भारत मूल के कुछ और भी महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं जो अच्छे अच्छी पोस्ट उपर है विदेशों में जैसे कि आप जानते हो अमेरिका की बात चल रही है तो अमेरिका के वाइस प्रसिडेंट भारत मूल की हैं कमला हैरेस नाम है अभी युके में बारत मूल के पहले प्रधान मंतरी बने रिशी सुनक उनका नाम है इसी तरह से मौरिश्यस में प्रधान मंतरी ये हैं प्रवींध जगनाथ सेशल्स के प्रसाद संटोखी, गुयाना के प्रसाद मुहम्माद इर्फान अली और सिंगापुर के प्रसाद कौन है हलिमा याकूब इसके अलवा विश्विक की कुछ बड़ी-बड़ी कमपनीज हैं जहां पे भी भारते मुल्के व्यक्तियों का राज हैं जैसे की Microsoft के CEO सत्या नडेला Google के या यूं बोल दो अब तो Alphabet के CEO बन गए कौन सुन्दर पिचाई और Adopt के CEO को ने शांतनू नारयनन है तो ये सारे important points मैंने आपको बताए इनको ध्यान रखना बढ़ते आगे चलो बताओ अभी हाली में Mangrove Alliance for Climate में कौन सा देश शामिल हुआ तो आंसरो का भारत आपको बताए कोप 27 का आयोजन ये अभी 2022 में कापे हुआ मिश्र के शर्म अल शेख में तो यहीं पर भारत Mangrove Alliance और Climate में शामिल हो गया है आपको बतादू इससे पर लिए Australia, Japan, Spain और Sri Lanka भी इसमें शामिल हो चुके थे तो ये है क्या? तो इसमें क्या होता है? जो भी सदस से देश हैं, जो भी इसके सदस से बने हैं वो मिलकर के काम करते हैं, Mangrove Ecology System को कंजर्व करने का उसे बचाने का ये काम करते हैं Mangrove क्या होता है? ये छोटे पीड और जाड़िया हैं, जो समुद्री तट के किनारे उखते हैं और खारे पानी में पनपते हैं, और जमीन और समुद्र के किनारे पर अनोखे वन के रूप में विक्सेत होते हैं आप जानते हो भारत में सबसे ज़्यादा Mangrove Forest आपको किस राज़ी में मिलेंगे? तो अंसरों का पश्चि मंगाल में Mangrove की बात करें तो ये दुनिया का सबसे अधिक उत्पादक एको सिस्टम में से एक है ये 30 शरण को सुरक्षा देता है और कारबन को अलग करता है अच्छा इसके उपर इक डे भी होता है Mangrove पारिस्थितिकी तंतर के संगरक्षन के लिए अंतरराष्टर दिवस यानि कि World Mangrove D ये हम मनाते है 26 शुलाई को तो वे भी ध्यान रख लो बढ़ते आगे चलो बताओ अभी हाली में किसने पुरुष एकल 2022 पेरिस मास्टर्स का खिताब जीत लिया है तो अंसरों का होलगर रूने ने तो डेन्मार्क के टेनिस प्लियर है ये हॉलगर रूने जिन्नोंने 2022 पेरिस मास्टर्स किताब को जीत लिया है और ये उनके करियर का पहला ATP 1000 मास्टर्स टाइटल है क्या नाम है हॉलगर रूने अच्छा देको बाट टेनिस कीए यहाँ पे तो हम रिवाइस कर लेते हैं कि 2022 में जो चार ग्रेंड स्लेम होते हैं वो किस-किस ने जीते हैं उसका में सिंगल टाइटल और वोमें सिंगल टाइटल तो साल का जो पहला ग्रेंड स्लेम है उसे कहते हैं Australian Open तो उसमें में सिंगल टाइटल जीता राफेल नडाल ने ये इस्पेन के प्लेयर है और वोमेन सिंगल टाइटल जीता एशले बाटी ने कि अस्ट्रेलिया की है सन्यास लेलिया इन्होंने उसके बाद हमने देखा फ्रेंच ओपन हुआ जिसे रॉलेंड गेरोस भी कहते हैं इसमें मेन सिंगल टाइटल जीता राफेल नडने ही ये स्पेन के हैं और याद अखने को किंग ओफ कले कोट भी का जाता है और वोमेन सिंगल टाइटल जीता इगा स्वेटेक ने पॉलेंड के प्लेयर है फिर हुआ था विंबल्डन ओपन और इसका पूर शेकल का खिताब जीता नोवाग चुकोविच ने चुकि सर्बिया के हैं और वोमेन सिंगल टाइटल किस ने जीता एलेना रिबाकिना ने ये कजाकिस्तान से हैं और फिर हमने देखा भी यूएस ओपन हुआ था जिसमें मेन सिंगल टाइटल जीता है कारलोस अलका राज ने ये स्पेन के हैं और वोमेन सिंगल टाइटल जीता है इगा स्वेटेक ने ये पॉलेंड से हैं अब एग्जामेनर जाता से जादा वो ये पूच सकता है कि कौनसा क्रेंड स्लेम किस कोट पे खिला जाता है तो पहला और आखरी और यूएस ओपन ये हाड कोट पे होता है फ्रेंच ओपन आपका कले कोट पे होता है और विम्बल्डन आपका ग्रास कोट पे होता है ये लोग ये भी क्लियर हो गया ठ्यान रटना ये बढ़ते हैं के चलो बताओ अभी हाली में बिमस्टेक करशी मंतरियों की बैठक की मेजबानी किस ने की है तो आंसरों का भारत ने तो अभी 10 नवंबर को केंद्रे करशी मंतरी जो हमारे कौने नरेंद्र सिंग तो माल उनकी अद्यक्षिता में नई दिल्ली में बिमस्टेक करशी मंतरियों की बैठक की मेजबानी की गई है तो इस बैठक में बिमस्टेक करशी सहयूग को मजबूत करने के लिए कारे यूजना 2023 से लिके 2027 तक को अपनाया गया है बिमस्टेक आपको बताईए 2022 में इसकी जो अद्धिक्षिता है वो शेरिलंका के पास है अच्छा आपको याद है अभी करशी नेटवर्क अप्लिकेशन ने ब्रेंड अमबिस्टर बनाया था किसको पंकच त्रिपाठी को और आपको बताई किसान मोबाइल अप्लिकेशन को किस आई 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 टी ने बनाया आई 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 टी रूड की और नाबाड ने प्राकरतिक खेती को बड़ावा देने के लिए अभी कौन सा कारेकरम शुरू किया था तो आंसर होगा जीवा जीवा कारेकरम अच्छा आपको ये भी याद होगा भारत का पहला करशी निर्याद सुविधा केंदर कहां पे खुला है तो आंसर होगा पुणे महराष्ट्र में और अगर बे मिस्टेक की बात करते हैं तो इसका फुल फॉर्म देखो पहले तो इंडिया, मियानमार, शिरिलंका, थाइलेंड, नेपाल, भूटान, हेड़कोर्टर ढाका बांगलादेश में है और अभी 2022 में पांचवे बिम्स्टेक सम्मिलन के अद्धिक्षिता ये शिरिलंका ने की है तो ये आप ध्यान रखना बढ़ते हैं चलो फिर बताओ अभी हा फेस्टिवल का आयोजन ये कांपे किया गया तो आंचर होगा नागलेंड में नागलेंड की जो नागजन जाती है उसके द्वारा इस फेस्टिवल को मनाया जाता है ये फसल कटाई के बाद का तिवार है जो कि नवंबर के पहले सब्ता में मनाया जाता है देखो नागलें के एक खिरा ककड़ी को जी आई टेग मिला था नागलेंड की ही है राजा मर्च जिसे भूत जो लोकिया कहते है उसको भी जी आई टेग मिल चुका है तो अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछा गए प्रशन के उत्तर की तो कल के वीडियो में आपसे पूछा गया था अभी किसे पहले केरल जीोती पुरुसकार के लिए चुना गया है तो आंशर होगा आप सभी ने प्रशन का बिल्कुल सही उत्तर दिया है और गाइस प्लीज सेशन अच्छा लगे और अभी तक आपने इसे लाइक नी किया तो एक लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में या जो भी आपका study group हो गया वहाँ पे इस वीडियो के link को एक बर share जरूर कर देना आप लोगों की practice करने के लिए इसकी quiz बना करके upload कर दी गई आपके correct exam application पे वहीं पेन की PDF पे आपको मिल जाएगी अब ये रहा आज का आपका homework प्रशन